हेलो दोस्तों, चाय पानी चैनल पे आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बीटरूट का पराठा, क्योंकि बहुत जन बीटरूट एकदम से खाना पसंद नहीं करते, लेकिन बीटरूट एक बहुत ही हेल्दी वेजिटेबल है। तो बीटरूट का पराठा बना के दीजिए, बड़े से लेके बच्चे तक सब लोग बहुत ही पसंद करेगा। तो मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो रेसिपी को देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे दो बीटरूट लिया हूँ, जिसको बहुत ही फाइनली ग्रेट कर लिया हूँ। अभी मैं इसमें दे दूँगी थोड़ा सा अदरक और एक हरी मिर्ची, जिसको मैं अच्छी तरीके से ग्रेट कर लिया हूँ। और इसमें मैं दे दूँगी हाफ चम्मच नमक। अभी इन सबको अच्छी तरीके से पहले मिला लूँगी मैं। तो मिलाना हो गया है। अभी मैं इसमें दो कप आटा लिया हूँ। आटा को मैं पहले एक डो बना लूँगी आटा का। आटा के बदले में आप मैदा भी यूज़ कर सकते हो। तभी इसमें आटा में मैं दे दूँगी हाफ चम्मच नमक। नमक को अच्छी तरीके से आटा से मिला लूँगी। अभी मैं थोड़ा-थोड़ा पानी देके इसका एक सॉफ्ट डो बनाऊँगी। डो मेरा बन गया है। डो को ढक के मैं 10 मिनट के रेस्ट करने दे दूँगी। दूसरी तरफ मैं गैस में एक फ्राई पैन चढ़ा के उसमें दे दूँगी दो tablespoon mustard oil. Mustard oil के बदले में आप कुकिंग ऑयल, वाइट ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। अभी इसमें मैं दे दूँगी जो बीटरूट का मिक्सचर है वो अभी इसमें मैं दे दूँगी। दे के मीडियम आंच में इसको थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी मैं, जिससे क्या होगा बीटरूट के अंदर जो पानी है वो सूख जाएगा। इससे क्या होगा पराठा बेलने, बेलने में आसान होगा, नहीं तो पराठा जब हम बेलेंगे तब जो बीटरूट है वो निकल जाएगा पराठा से। अभी देखिए बीटरूट जो है एकदम रेडी हो गया है। दूसरी तरफ मेरा जो आटा है वो सेट हो गया है। अभी आटा से मैं थोड़ा जो छोटा-छोटा बॉल निकाल लूँगी पराठा बनाने के लिए। तो एक बॉल लेके थोड़ा सा आटा छिड़क के मैं इसको रोटी की तरह बेल लूँगी। थोड़ा सा बेलने के बाद मैं इसमें दे दूँगी जो बीटरूट का मिक्सचर है वो इसमें दे दूँगी। दे के इसका जो ऊपर का जो हिस्सा है वो अच्छी तरीके से मैं बंद कर लूँगी। अभी हाथों का मदद से इसको इस तरह से प्रेस करके थोड़ा सा आटा छिड़क के इसको रोटी की तरह बेल लूँगी। आप कोई भी शेप दे सकते हो, लेकिन मैं गोल बनाऊंगी इसलिए गोल शेप में बेल लूँगी पहले। तो पराठा रेडी हो गया। अभी गैस में एक तवा चपा के उसमें मैं पराठा के दे दूँगी।
पराठा एक तरफ़ जब सीख जाएगा तो दूसरी तरफ़ को उसको पलट के अच्छी तरीके से पराठा को पहले सीख लूँगी। अभी थोड़ा थोड़ा वाइट ऑयल दे के इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लूँगी। देखिए, पराठा मेरा रेडी हो गया है। तो मेरे ये रेसिपी आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बोलिएगा। Thank you.